Mamata banerjee ने वोटिंग में गड़बड़ी का आरोप लगाकर जिस पोलिंग बूथ पर करीब डेढ़ घंटे तक अघोषित धरना दिया, उस बूथ पर किसी तरह की धांधली के आरोपों से चुनाव आयोग ने इंकार किया है। चुनाव आयोग ने कहा कि नंदीग्राम के बोयल मोक्ता प्राइमरी स्कूल के बूथ नंबर सात पर वोटिंग के दौरान किसी भी वोटर को वोटिंग में दिक्कत नहीं आई थी। उधर Mamata banerjee की लिखित शिकायत पर चुनाव आयोग ने अधिकारियों से कल शाम छह बजे तक रिपोर्ट मांगी है।
बंगाल चुनाव के दूसरे चरण में बीजेपी और टीएमसी के बीच कई जगहों पर हिंसक झड़पें हुई। नंदीग्राम में बीजेपी उम्मीदवार शुभेंदु अधिकारी की कार पर हमला हुआ। भीड़ ने जी मीडिया की गाड़ी को भी निशाना बनाया। शुभेंदु ने कहा कि इस हिंसा से साफ हो गया है कि Mamata banerjee नंदीग्राम में हार रही हैं।
Mamata banerjee डर गई है जो इस तरह से चीजें कर रहे हैं, जाके बूथ पर बैठ जाती है।
हार गया, हार गया, हार गया, हार गया।
हार गया, हार गया, हार गया।
दूसरे चरण में पश्चिम मिदनापुर समेत दस जगह झड़पें हुई। केशपुर में भी दो दलों के कार्यकर्ता भिड़े। डेबरा में बीजेपी के पोलिंग एजेंट की पिटाई की गई। टीएमसी ने आरोप लगाया कि ज्यादातर पोलिंग बूथ पर बीजेपी के बाहरी गुंडों का कब्जा था, जो टीएमसी के वोटरों को वोट देने से रोक रहे थे।
तो आप पूछो ना, वो क्या करेगा बेचारा? वो लोग तो सेंट्रल फोर्सेस है, हम उसको लिए हम I am proud of them, हम उसको हमारा ब्रदर सिस्टर मानते हैं।
नंदीग्राम में बीजेपी ने अपने एक कार्यकर्ता की मौत पर भी हंगामा किया। कार्यकर्ता का शव कल फंदे से लटका मिला था। बीजेपी के रोड शो में जाने पर टीएमसी के लोगों से धमकियां मिल रही थीं।
असम में भी दूसरे चरण के मतदान में करीब सतहत्तर फीसदी वोटिंग हुई है। तीसरे दौर के मतदान के लिए कोकराझार में चुनाव प्रचार कर रहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस गठबंधन पर असम का अपमान करने का आरोप लगाया।
असम की बहनों के श्रम के प्रतीक गमोसा का सरेआम अपमान किया गया। असम को प्यार करने वाला हर व्यक्ति इन तस्वीरों को देखकर बहुत आहत है।
वहीं चुनाव आयोग ने बीजेपी के सीनियर नेता हेमंता बिस्वा शर्मा को आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन के आरोप में नोटिस दिया है। कांग्रेस की शिकायत पर हेमंता बिस्वा शर्मा को यह नोटिस दिया गया है। दो अप्रैल की शाम पांच बजे तक उन्हें इस नोटिस का जवाब देने को कहा गया है। उधर सिलचर जिले के Dharni L P school voting centre पर बीजेपी और ए आई यू डी एफ के कार्यकर्ताओं के बीच हाथापाई हुई, जिसमें पुलिस को फायरिंग करनी पड़ी। इस घटना में दोनों पार्टियों के कार्यकर्ताओं के जख्मी होने की खबर है। असम और पश्चिम बंगाल के चुनावी दौरे के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तमिलनाडु के मदुरई पहुंचे। पीएम मोदी ने मीनाक्षी देवी के मंदिर में पूजा अर्चना की। मीनाक्षी देवी मंदिर को तमिल संस्कृति का केंद्र माना जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तमिलनाडु में कई चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। वो सुबह ग्यारह बजे मदुरई और शाम चार बजे कन्याकुमारी में जनसभा को संबोधित करेंगे। कल केरल में भी दो रैलियों को संबोधित करेंगे प्रधानमंत्री।
गृहमंत्री अमित शाह ने आज दक्षिण भारत में चुनाव प्रचार किया। तमिलनाडु के तिरुकोइलूर में जनसभा को संबोधित करते हुए अमित शाह ने डी एम के और कांग्रेस पर वंशवाद को लेकर हमला बोला।
भ्रष्टाचार, गुंडागर्दी, जमीन हड़पना और अपने बेटे बेटियों को आगे बढ़ाना, जनता की चिंता नहीं करना, यही डी एम के और कांग्रेस का रास्ता है।
अमित शाह ने तमिलनाडु में एक रोड शो भी किया। तमिलनाडु की दो सौ चौंतीस विधानसभा सीटों पर छह अप्रैल को वोट डाले जाएंगे। इससे पहले गृह मंत्री ने पुदुचेरी में भी रैली की। केरल में यू पी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने चुनाव प्रचार किया। उन्होंने केरल की विजयन सरकार पर तुष्टिकरण की राजनीति का आरोप लगाया। केरल में भी छह अप्रैल को विधानसभा चुनाव है।
लव जिहाद जैसी दुष्प्रवृत्तियों को रोकने के लिए कोई कदम नहीं उठाए जा रहे हैं। ये यू डी एफ और एल डी एफ की मंशा को स्पष्ट करता है कि तुष्टीकरण की नीति पर चलकर एन केन प्रकारेण सत्ता हासिल करना चाहते हैं।
बुधवार को पंजाब के मोहाली में पेशी के लिए यू पी का माफिया डॉन मुख्तार अंसारी जिस एम्बुलेंस से लाया गया था उस पर विवाद बढ़ गया है। मुख्तार अंसारी को जिस एम्बुलेंस में लाया गया था वो श्याम संजीवनी हॉस्पिटल बाराबंकी के नाम पर रजिस्टर्ड है, जिसकी संचालिका डॉक्टर अलका राय है। इस पर डॉक्टर अलका राय का कहना है कि दो हज़ार तेरह में मुख्तार अंसारी के किसी शख्स ने हॉस्पिटल से एक एम्बुलेंस की मांग की थी, जिस पर उन्हें एम्बुलेंस दिया गया था।
ये आप लोगों ने मेरे संज्ञान में लाई है बात, अब इसके बारे में जानकारी मैं भी कर लूँ तो मुझे कुछ समय मिलेगा तो इसके जड़ तक मैं भी पहुँचूंगी कि ये क्या मामला है और कैसा है।
वहीं कांग्रेस के नेता अजय राय ने मुख्तार अंसारी एम्बुलेंस विवाद को लेकर बी जे पी पर सवाल उठाए हैं। अजय राय ने आरोप लगाया है कि बी जे पी नेता डॉक्टर अलका राय के बहाने मुख्तार को बचा रही है।
भाजपा के लोग शुरू से मुख्तार अंसारी को बचा रहे हैं, मुख्तार अंसारी को ये प्रश्रय दे रहे हैं। जो फैक्ट है, जो प्रमाण है, जो ऑन the record है, ऑफ the record की बात नहीं कर रहा हूं, ऑन the record है, जिसके नाम से एम्बुलेंस दर्ज है, जिसके नाम से वो एम्बुलेंस जिस हॉस्पिटल से दर्ज है, वो भाजपा की नेता हैं डॉक्टर अलका राय जी।
केंद्र सरकार ने चौबीस घंटे के भीतर लघु बचत योजनाओं पर ब्याज दर में कटौती का फैसला वापस ले लिया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने ट्वीट कर बताया कि भारत सरकार की लघु बचत योजनाओं की ब्याज दरें उन दरों पर बनी रहेंगी जो दो हज़ार बीस इक्कीस की अंतिम तिमाही में मौजूद थी। ओवरसाइट की वजह से जारी आदेश वापस ले लिए जाएंगे। वित्त मंत्रालय के यू टर्न पर कांग्रेस समेत कई दलों ने सवाल उठाए और पूछा कि क्या चुनाव के बाद ब्याज दरों में कटौती नहीं होगी। वायनाड से कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने ट्वीट कर कहा कि
पेट्रोल डीजल पर तो पहले से ही लूट थी, चुनाव खत्म होते ही मध्य वर्ग की बचत पर फिर से ब्याज कम करके लूट की जाएगी। जुमलों की झूठ की ये सरकार जनता से लूट की।
आपको बता दें कि वित्त मंत्रालय ने पी एफ सुकन्या समृद्धि योजना समेत कई लघु बचत योजनाओं में ब्याज दर में कमी का ऐलान किया था, जिसका देश भर में विरोध हो रहा था।
पाकिस्तान सरकार चौबीस घंटे के भीतर अपने उस फैसले से पलट गई जिसमें कहा गया था कि पाकिस्तान की सरकार भारत से चीनी और कॉटन आयात करेगी। पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि जब तक भारत सरकार जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को हटाने का फैसला वापस नहीं ले लेती है, तब तक कोई व्यापार शुरू नहीं होगा।
कैबिनेट इस नतीजे पे पहुंची कि इस फैसले को मुअख्खर कर दिया जाए और इस पर मज़ीद गौर की ज़रूरत है और कैबिनेट ने ई सी सी के फैसले की तायीद नहीं की।
दरअसल भारत से कपास और चीनी के आयात पर रोक लगाने के बाद पाकिस्तान में कीमतें बढ़ गई हैं, जिसके बाद से आयात पर से बैन हटाने की मांग की जा रही थी। उसके बाद बुधवार को पाकिस्तान की आर्थिक समन्वय समिति ने भारत से चीनी और कपास के आयात को मंजूरी देने का फैसला किया था, लेकिन आज इमरान खान की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक में इसे खारिज कर दिया गया।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.